नमस्कार, मैं नितिन तिवारी और आप देख रहे हैं NEWSTVSIWAN। आपको बता दें कि अभी NEWSTVSIWAN की जो टीम है पहुंची हुई है सिवान जिले के भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के पनियाडीह में। अभी हम पनियाडीह में मौजूद हैं और आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे काफ़ी लोग मौजूद हैं। ये लोग इसलिए हैं क्योंकि यहाँ जो है अभी अभी एक गेहूं खेत में भीषण आग लग गई और देखते ही देखते पूरा गेहूं जो है जलकर राख हो गया है। हम कैमरामैन चाहेंगे थोड़ा तस्वीर दिखाएं यहाँ का। देख सकते हैं कि ये गेहूं का खेत है और यहाँ अचानक इस गेहूं के खेत में आग लग गई और क्षण भर में पूरा का पूरा गेहूं जो है जलकर राख हो गया है। काफ़ी नुकसान बताया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ के स्थानीय लोग जो हैं काफ़ी भारी की संख्या में पहुँचे हुए हैं और ये सभी लोग जो हैं काफ़ी मदद की हैं आग को बुझाने में। उन लोगों के द्वारा जो है लाठी डंडे से और माटी फेंक कर आग को बुझाया गया है, तब जाकर आग पर काबू पाया गया। बता दें कि देख सकते हैं कि हमारे बीच कई लोग मौजूद हैं, इन लोगों से बात करने का हम प्रयास करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि आग कैसे लगी है। तो आप देख सकते हैं कि खेत के जो मालिक है वो हमारे बीच मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। क्या नाम पड़ेगा आपका?
रामदर्शन शाह पड़ेगा।
ये घर कहाँ हुआ आपका?
पनियाडीह।
पनियाडीह में ही?
पनियाडीह फुलवड़िया टोला।
अच्छा, आप ही का खेत है ये?
हाँ, ये हमारा खेत है।
आग कैसे लगी है?
आग लगी, इलेक्ट्रिक का तार जो है लूज था, उसी से शॉर्ट करके अथी शॉर्ट मारा, आग नीचे गिरा, जलने लगा।
यानी आपके खेत के ऊपर से ग्यारह हजार गया हुआ है?
ग्यारह हजार, ग्यारह हजार गया हुआ है। आ, उसी से आग लगा, दो खेत में लगा हुआ है।
शॉर्ट सर्किट से?
हाँ।
चिंगारी गिरी और अच्छा।
चिंगारी गिरी लगी हुई है। आ, ऐसी सब जल करके राख हो गया है, पूरा जल गया गेहूँ।
हम्म, काफ़ी नुकसान हुआ है, काफ़ी ज़्यादा गेहूं जला हुआ है। कितना गेहूं जला हुआ है, कितना कट्ठा खेत है ये?
ए, छः कट्ठा ये है, छः कट्ठा वो है, बारह कट्ठा खेत है।
दो खेत में आग लगा हुआ अच्छा।
दो खेत में लगा हुआ है। दोनों खेत जल गया है। वो, वो गेहूं कटा हुआ था, उसको अथी पर गिरा अंगार और सब जल गया।
यानी कुल बारह कट्ठे में आग लगा हुआ है।
बारह कट्ठा में लगा हुआ है।
पूरा बारह कट्ठा गेहूं जो है बर्बाद हो गया।
ये तो बच्चा लोग आ करके लाठी डंडा धूरा से बुताया हुआ। घर कुछ दूर है, पानी का व्यवस्था नहीं है, इसीलिए लड़का लोग आ करके दौड़ के लाठी उठी से बेचा, बेचा अथी बुताया और धूरा माटी भी करके बुताया। पानी का कोई व्यवस्था नहीं है।
जी जी, नहीं घर तो काफ़ी दूर है यहाँ से, लगभग एक किलोमीटर दूर घर है, चंवर में खेत है ये।
हाँ, हाँ, चंवर
तो ये बताइए कि आग शॉर्ट सर्किट से लगी हुई है या किसी ने आग लगा दिया?
ना ना, शॉर्ट से लाइन से लगा हुआ है।
कैसे पता चला आपको कि
तार लूज है, तार सट गया, आग धर लिया।
किसी ने देखा था कि नहीं देखा था?
अरे वो आदमी देखा तभी ना बुताया है लोग, दौड़ कर आया अगल बगल का आदमी, आग दिखाया दिया तो दौड़ कर आया, लड़का लोग ऊपर से आग गिर रहा था। हाँ, ऐसी जल करके ऐसी जलने लगा, सब लाठी लड़का लोग लेकर आया, कुदारी लेकर आया, माटी बिगने लगा, तब बुताया।
आपको कब पता चला?
हम जब हाला हुआ ना तो जल रहा था, तो हम देख के दौड़ कर आए तो देखें कि लड़का लोग से बुता रहा है, देखिए लाठी उठी है, ले बाबू लाठी उठी से मार करके बुताया गया,
लाठी डंडे और ये आ, माटी फेंक कर अच्छा, आप लोगों ने अग्निशामक गाड़ी को फ़ोन किया था कि नहीं?
माटी फेंक के बुताया गया। फोन तो हुआ है,
रिस्पॉन्स वहाँ से नहीं मिला कुछ?
नहीं नहीं, इतना देर में समय नहीं है ऐसी करने का, पंद्रह बीस मिनट में जलने लगा सब।
लगभग कितना नुकसान हुआ होगा आपका?
ये तो ब्लॉक से भी ऐसे बिया किन करके ले आए हैं। देखिए गेहूं का दाना कितना बड़ा है।
मतलब जितना गेहूं आपका था अगर आप इसको बेचते तो कितने में बेचता है? लगभग कितना?
बारह क्विंटल होता।
बारह कुंटल, यानी बारह कुंटल गेहूं जो है क्षण भर में बर्बाद हो गया, जलकर राख हो गया।
बर्बाद दाना देखिए कितना दाना है।
ये बताइए कि जो दो खेत हैं, ये दोनों खेत आपके हैं या किसी और?
नहीं, ये वाला हमारा खेत है, वो वाला बेचारा ठेका पर बोआ हुआ है। अथी सुनील सिंह प्रिंसिपल का खेत है, वो बेचारा ठेका पर लेकर के बोता है। एक हरजन बोता है, त्रिभुवन राम उसका नाम है।
जी अच्छा, यानी दो दो खेत में आग लग गए।
ये हमारा खेत है। दो खेत दो खेत में लगा हुआ है, छः छः खटा खेत है।
हाँ अच्छा, तो आप देख सकते हैं कि जिस तरह से देख पा रहे हैं आप सभी कि कैसे एक गेहूं खेत में भीषण आग लगी है। क्षण भर में जो है पूरा का पूरा गेहूं जलकर राख हो चुका है। यहाँ पे बता दें कि यहाँ के जो स्थानीय लोग ने उन लोगों का काफ़ी सहयोग रहा। वो लोग दौड़ते हुए यहाँ पहुँचे और लाठी डंडे और माटी फेंक कर जो है आग बुझाने का प्रयास किया। काफ़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू आया है। बता दें कि ये खेत आप जो देख पा रहे हैं, कैमरामैन जाकर थोड़ा सा दिखाएगा कैमरे में, और ये जो खेत आप देख पा रहे हैं इस खेत में आग में लगी है, लेकिन इसके पहले बगल में एक और खेत है जहाँ जैसे कि बिजली के पोल यानी खंभे लगे हुए हैं, वहाँ से जो है चिंगारी गिरी है और पहले उस खेत में लगी है जहाँ पे वो पोल है बिजली का, और वहाँ से आग फैलते फैलते इस खेत में भी आ गई। यहाँ भी जो है पूरा फसल जो है बर्बाद हो चुका है, पूरा फसल जो है जलकर राख हो चुका है। यानी बताया जा रहा है कि बिजली के शॉर्ट सर्किट से जो है आग लगी है। आ, सामने जो आप बिजली का पोल देख रहे हैं वहाँ से जो है ग्यारह हज़ार जा रहा है और वहीं से जो है चिंगारी गिरी है। उसके बाद बगल के खेत में आग लग गई और आग की लपेट इतनी तेज थी कि देखते ही देखते बगल वाले खेत में भी जो है आग पहुंच गई और यहाँ भी जो है पूरा फसल जलकर राख हो चुका है। बताया जा रहा है कि बारह कट्ठा जो है फसल जलकर राख हुई है। गेहूं पूरे खेत में थी और अगर ये लोग पर यहाँ नहीं पहुँचते समय पे तो जो बगल में गेहूं लगा हुआ है ये भी जलकर राख हो गया होता। यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो काफ़ी मेहनत किए और लाठी डंडे माटी फेंक कर जो है आग को बुझाने का प्रयास किया और काफ़ी मशक्क़त के बाद आग पर काबू पाया गया। तो चलिए यहाँ के कुछ स्थानीय लोगों से बात करते हैं जिनके द्वारा आग को बुझाया गया है, इन लोगों से जानते हैं। क्या नाम पड़ेगा आपका?
रायदेव साव।
राजेश साहब। अच्छा, कहाँ घर हुआ आपका?
पनियाडीह फुलवरिया टोला।
कितना दूर है यहाँ से जहाँ आग लगी हुई है?
लगभग एक किलोमीटर।
एक किलोमीटर। वहाँ से आप आए हैं, कैसे पता चला कि यहाँ पे आग लगा है?
हम्म। वो हम लोग बाजार पर खड़े थे, उसी टाइम में मालूम हुआ कि वो खेत में आग लगा हुआ है।
जी। हम्म।
हम लोग दौड़े दौड़े यहाँ पर सारे लोग आए, जितने लोग सुने वो दौड़ करके आए।
जी।
इसके बाद में आने के बाद देखा गया जी आग माने कुछ काबू में आ गया था।
जी जी। अग्निशामक को आपने बुलाया था कि नहीं बुलाया था आग बुझाने वाली गाड़ी?
नहीं, अभी अभी तक हम लोग बुलाए नहीं थे। हम लोग को आने के बाद देखा गया जी आग काबू में हो गया था।
लेकिन एक दो आदमी से हम बात कर रहे थे।
लड़का लोग यहाँ पर का लड़का लोग काफ़ी मेहनत किया, लाठी डंडे और मिट्टी से वो लोग काफ़ी मेहनत करके वो लोग आग को बुझा दिया था। हम लोग तो आग सुन के यहाँ दौड़े दौड़े पहले आए थे, काहे कि हम लोग प्रशासन को फ़ोन करेंगे कि यहाँ आग को बुझाएंगे, इसलिए हम लोग आग को देखने के लिए तुरंत यहाँ से आया। आने के बाद देखा गया जी मैंने आग काबू में हो चुका था।
कैसे बता गया आप लोग के द्वारा?
ये लाठी डंडे से सब लड़का लोग मेहनत किया, माटी वोटी कोर के कुदारी उदारी से ये सब बुताया लोग।
यहाँ पानी की व्यवस्था ही नहीं।
पानी की व्यवस्था यहाँ पर नहीं है, इसीलिए मैंने ये लोग लड़का लोग काफ़ी मेहनत किया, लड़का लोग तब जाके आग काबू में आया।
तो आप देख सकते हैं कि अभी NEWSTVSIWAN की जो टीम है वो सिवान जिले के भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के पनियाडीह में पहुंची है। और आपको बता दें कि पनियाडीह में जो है अभी बिजली की शॉर्ट सर्किट से एक गेहूं के खेत में आग लग गई, भीषण आग लगी थी। बता दें कि दो खेत हैं, दो खेत में जो है आग लगी है। अब सामने जो बिजली का पोल दिखाई दे रहा है वहीं से चिंगारी गिरी है। पहले बगल वाले खेत में आग लगी, उसके बाद आग की लपेटें इतनी तेज थी कि वो बगल के खेत में आ पहुंची और इसमें भी जो है आग लग गई। यानी बताया जा रहा है कुल बारह कट्ठे फसल जो हैं बर्बाद हो चुके हैं। बारह कट्ठा जो फसल है वो जलकर राख हो चुका है। जिस तरह से हमने देखा कि यहाँ के NEWSTVSIWAN की टीम पहुँच कर ग्राउंड रिपोर्ट दिखाई है, इसी तरह और भी जगहों से आपको हम ग्राउंड रिपोर्टिंग दिखाते रहेंगे। बने हमारे बीच, देखते रहिए NEWSTVSIWAN से संवाददाता नितिन तिवारी की रिपोर्ट।